Congress नेता Poonam Pandit की Bageshwar Maharaj के साथ Photo Viral, कहा धर्म उनका Personal मैटर, सवाल उठाने वाले गलत। Congress नेता Poonam Pandit की धीरेन्द्र शास्त्री उर्फ Bageshwar Maharaj के पैरों के पास बैठे हुए एक Photo social media पर वायरल होने के बाद उनकी प्रतिक्रिया सामने आई है। उन्होंने कहा कि हर आदमी की अपनी धार्मिक मान्यताएं होती हैं। वो किसी भी party से जुड़ा हुआ हो सकता है, लेकिन उसकी धार्मिक मान्यताएं अलग हो सकती है। Poonam Pandit ने कहा कि वह bageshwar dham में श्रद्धा रखती है और कोई भी व्यक्ति Guru के जरिए ही धर्म से जुड़ सकता है। Congress नेता Poonam Pandit ने कुछ दिन पहले अपने social media account पर Bageshwar Maharaj के साथ वाली एक Photo शेयर की थी। उनकी इस Photo को लेकर social media पर यूजर्स तरह तरह के सवाल करने लगे। इस बीच Poonam Pandit ने UP Tak से बातचीत में बताया कि वह चार दिन पहले धीरेन्द्र शास्त्री उर्फ Bageshwar Maharaj के आश्रम गई थी। social media पर जो Photo Viral हो रही है वो उनकी ही है। क्या बोली Poonam Pandit? Poonam Pandit ने धीरेन्द्र शास्त्री के साथ वाली उनकी Photo Viral होने पर कहा, हर आदमी की अपनी अपनी धार्मिक मान्यताएं होती हैं। आदमी किसी भी party से जुड़ सकता है, लेकिन उसकी धार्मिक भावनाएं उससे अलग हो सकती हैं। हर इंसान की अपनी धार्मिक मान्यताएं होती हैं। पूनम ने आगे कहा कि उनकी Bageshwar Maharaj में श्रद्धा है। कोई आदमी Guru के जरिए ही धर्म से जुड़ सकता है, इसलिए वह Bageshwar Maharaj को मानती हैं। वह इससे पहले भी कई बार bageshwar dham के आश्रम गई हैं और जो लोग उन पर सवाल उठा रहे हैं वो गलत हैं। धर्म Personal मैटर। Poonam Pandit ने कहा कि Bageshwar Maharaj किसी party से जुड़े हुए नहीं हैं। भगवान किसी party से नहीं जुड़ते। उनके दरबार में बीजेपी, Congress और समाजवादी party समेत तमाम दलों के नेता जाते हैं। भगवान के दरवाजे सभी के लिए खुले हुए हैं। Poonam Pandit ने कहा कि धीरेन्द्र शास्त्री महाराज केवल बीजेपी के नेताओं की तारीफ नहीं करते, उन्होंने उनकी party के नेताओं की भी तारीफ की है। पूनम ने कहा कि वह सनातन धर्म में विश्वास रखती है और यह उनका Personal मैटर है, इसलिए वह चाहती है कि सभी लोग इसका सम्मान करें। Congress को कोई परेशानी नहीं। पूनम ने कहा, मैं किसी भी धाम में जाऊं और किसी भी संत से मिलूं, इस पर टिप्पणी करने का किसी को हक नहीं है। मैं अपने धर्म गुरुओं से मिली और सनातन धर्म का प्रचार करूं, यह मेरी अपनी खुद की मर्जी है। पूनम ने चेतावनी देते हुए कहा कि अगर किसी ने उनके धर्म के खिलाफ बोलने की कोशिश की तो वह उसका जवाब देंगी। उन्होंने कहा कि उनकी party के किसी नेता ने धीरेन्द्र शास्त्री से मुलाकात करने पर आपत्ति नहीं जताई है।